दोस्तों, अगर आप Vivo का एक ऐसा फ़ोन लेने का मूड बना रहे हैं जो कि मिड बजट में आपको मिल जाए और साथ ही दोस्तों जो फीचर्स आपको देखने को मिले वो काफ़ी हद तक जो है आपको अपडेटेड देखने को मिले, तो Vivo की तरफ से आने वाला Vivo का Y20T आपके लिए एक बेटर चॉइस रहेगा। क्यों रहेगा इस बारे में डिटेल से बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और पूरे फीचर्स को डिफाइन करेंगे कि ये फ़ोन आखिर आपके लिए क्यों खास हो जाता है। दोस्तों वी वाई सीरीज़ की अगर हम बात करते हैं Vivo की, तो यहाँ पर Y20 और Y12 ये सीरीज़ कुछ ऐसी है, यहाँ पर टी जी बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे आपको सब मॉडल्स देखने को मिल जाएंगे और थोड़ा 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 अंतर आपको सब में देखने को मिलता है। लेकिन ओवरऑल बात करी जाए तो मिड बजट में रहकर आपको बेटर ऑप्शंस देती है। तो ये फोन मेरे को मिला है डीकेजी मोबाइल्स की तरफ से, तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। फटाफट ओपन कराते हैं इस बॉक्स को, देखते हैं क्या खास रहेगा इस बॉक्स में आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं Vivo के Y20T का ये बॉक्स, और बॉक्स बहुत ही कॉम्पैक्ट सा लग रहा है। बैक पर आपको कुछ बहुत सी बेसिक सी डिटेल दे रखी है, तो इनके बारे में हम लोग आगे जाकर बात करेंगे ही। तो फटाफट ओपन करते हैं बॉक्स को और देखते हैं बॉक्स के अंदर का कंटेंट क्या होने वाला है। तो दोस्तों बॉक्स के अंदर मेनली आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। सबसे पहले अगर हम चार्जर की बात करते हैं तो यहाँ पर ये आपको एक वेटेड सा चार्जर देखने को मिल जाता है, जहाँ पर अगर हम बात करें इसके लुक की तो काफ़ी एकदम कॉम्पैक्ट सा नज़र आ रहा है। आउटपुट रेटिंग यहाँ पर 5 वोल्ट 2 एम्पियर और 9 वोल्ट 2 एम्पियर की रहती है, यानी कि ये हो जाता है आपका 18 वॉट का फास्ट चार्जर। साथ में आपको ये केबल देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको टाइप सी की जगह माइक्रो यूएसबी केबल दे रखी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी केबल के दर्शन हो जाते हैं। ये अपने आप में काफ़ी अचंभे वाली बात है, जबकि मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा था कि यहाँ पर कहीं ना कहीं टाइप सी होगी तो कहीं ना कहीं ये चीज़ अच्छी होती है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको आउटडेटेड सीन दे रखा होता है जो कि ये माइक्रो यूएसबी के साथ रहता है। साथ में कुछ स्टिकर्स रहते हैं और ये आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है। इस सेक्शन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको ये केस कवर और कुछ बेसिक सा पेपर वर्क देखने को मिलता है। ये आपकी सिम इजेक्टर पिन रहेगी और ये आपका केस कवर रहता है। बहुत मुलायम सा है और ट्रांसपेरेंट सा लग रहा है देखने में। कवर तो काफ़ी ज़्यादा एकदम जो है मलाई जैसा फील आता है जब आप इसे टच करते हैं, बहुत ही एकदम जो है आपको ग्लॉसी टच एक तरीके से कह सकते हैं कि दे रखा है। तो ओवरऑल कवर तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा होने वाला है। जो कॉर्नर्स इसके रहते हैं वो काफ़ी मजबूत से आपको दिखाई देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाती है और साथ में रहता है ये फ़ोन। तो फटाफट इसे सेटअप कराते हैं, उसके बाद डिटेल से बात करते हैं इस फ़ोन के बारे में। तो दोस्तों ये रहता है आपका फ़ोन, इसे मैंने करा लिया है सेटअप। और सबसे पहले अगर हम बात करेंगे यहाँ पर एक बार इसकी डिस्प्ले के बारे में, तो 6.51 इंचेस का यहाँ पर आपको IPS LCD based panel देखने को मिल जाता है, जो कि ये रहता है। ओवरऑल क्वालिटी में देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहता है। अभी ब्राइटनेस हालांकि इसकी मिड पर रहती है, इसे अगर हम थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं तो आपको काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। रेजोल्यूशन हालांकि यहाँ पर आपको एच डी प्लस का ही दे रखा है, जिसकी वजह से पिक्सल डेंसिटी आपकी टू सेवेंटी पिक्सल पर इंचेस की हो जाती है। तो ये चीज़ थोड़ी सी गौर करने वाली रहेगी। इसके अलावा मुझे नहीं लगता है कि कोई भी ऐसा पॉइंट है। अगर हम स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करते हैं तो एटी वन 6% का होता है, जो कि काफ़ी बेहतर माना जाएगा इस फोन के साथ। तो ये चीज़ भी मेरे को थोड़ी सी एवरेज टाइप ही लगी है यहाँ पर इसकी डिस्प्ले के बारे में। ओवरऑल आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छी दे रखी है, बशर्ते यहाँ पर रेजोल्यूशन थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रहता है। साथ ही ऊपर की तरफ आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दे रखा होता है, जिससे कि आप 1080 पिक्सल की वीडियो 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इसके बारे में हम लोग आगे जाकर बात करेंगे। फिलहाल अगर हम लुक को देखेंगे तो यहाँ पर साइड में आपको जो है पावर बटन, साथ में जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाएगा। साथ में ये, ये आपकी वॉल्यूम कीज रहती हैं और दूसरी तरफ आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अपर सेक्शन देखा जाए तो यहाँ पर एकदम नीट एंड क्लीन रहता है और नीचे की तरफ आपको वही सारी जानी पहचानी सी चीज़ें दे रखी होती हैं। एक आपका ऑडियो जैक, एक माइक, एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट और ये आपके स्पीकर्स रहेंगे। यहाँ पर जो माइक्रो यूएसबी पोर्ट रहता है वो कहीं ना कहीं एक अपना अपने आप में एक समस्या का विषय रहेगा कि आज की तारीख में अगर हम बात करें लेटेस्ट चीज़ की तो वो टाइप सी ही है और यहाँ पर आपको टाइप सी नहीं मिली है। हालांकि आपको 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग के दर्शन जरूर से हो गए हैं। तो चलते हैं भाई फ़ोन के अंदर बात करते हैं डिटेल्स की भाई और आपको क्या क्या दे रखा है। तो ब्राइटनेस थोड़ी सी कम कराते हैं जिससे कि आप इसे डिस्प्ले पर सही से देख पाएँ। और भाई चलेंगे भाई कहाँ गई इसकी सेटिंग, तो ये दोस्तों इसकी सेटिंग दे रखी होती है जहाँ पर आप इसके अबाउट फ़ोन सेक्शन में बहुत सारी डिटेल्स वगैरह दे रखे देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको फन टच ओएस देखने को मिल जाता है और साथ में यहाँ पर आपको रैम की अगर हम बात करते हैं तो सिक्स जी बी का वेरिएंट है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसे एक जी बी तक एक्सटेंड भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ एक चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है इस फ़ोन की। एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो एंड्रॉइड वर्जन 11 दे रखा होता है और प्रोसेसर यहाँ पर थोड़ा सा मायने रखने वाला है। यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का 662 यानी कि छः सौ बासठ प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और जिसकी अगर हम रेटिंग की बात करते हैं नैनो रिव्यू वेबसाइट के हिसाब से तो आज की डेट में ये आपकी 33 की होती है आउट ऑफ 100 और एक सी ग्रेड प्रोसेसर इसे मार्क किया गया है। यानी कि आप इसे एक आ, मतलब बिलो द एवरेज मान के चलिएगा कि बहुत बेहतरीन प्रोसेसर यहाँ पर आपको नहीं दे रखा है। लेकिन ओवरऑल अगर आप हल्की फुल्की गेमिंग करना चाहते हैं तो आपके लिए ठीक रहेगा, लेकिन बहुत हाई स्टैंडर्ड गेमिंग अगर आप सोच के चल रहे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको इस मॉडल पर जाना चाहिए। तो फिलहाल अभी चलते हैं भाई, बात करते हैं कैमरा के बारे में। भाई कैमरा में आपको क्या क्या मिल जाता है, तो कैमरा तो मेरे को काफ़ी डिसेंट सा लगा है फर्स्ट लुक में। तो जाते हैं भाई एक सामने की तरफ ये एक छोटा सा फ्लावर पॉट है, उसकी फ़ोटो ले लेते हैं। और भाई ओपन कर दिया है मैंने यहाँ पर इसे और अगर आप देखेंगे भाई यहाँ पर इसकी जो फ़ोटो आ रही है वो काफ़ी कमाल की आ रही है। अभी दोस्तों खेल यहाँ पर ये है कि मैं इसकी ब्राइटनेस को बढ़ाता हूँ, इसके बाद आपसे कहूँगा कि अब आप इसके जो है video sample sorry picture sample को देखिए, जिसके बाद आप तय करिए कि भाई इसकी शार्पनेस और इसकी डेप्थ कहाँ पर रहती है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पर इसके कलर्स की। ओवरऑल देखा जाए तो कलर्स काफ़ी हद तक ओरिजिनल रहते हैं, ये एक बहुत अच्छी बात है। मुझे लगता है कि किसी भी फ़ोन का सबसे बड़ा अगर पॉइंट होता है तो इमेज आपकी ओरिजिनल रहनी चाहिए, हाईएस्ट सैचुरेशन ना हो, एक कंट्रोल्ड वे में हो, क्योंकि बाद में आप एडिटिंग करके उसे चेंज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको नॉर्मल इमेज मिल जाती है तो वो एक बहुत अच्छी बात होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से शार्पनेस मेंटेन करता है। हालांकि फ्लावर पॉट काफ़ी पास में था, उसके बावजूद भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा शार्पनेस मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है इसका कैमरा।
तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा कैमरा यहाँ पर आपको फोटोग्राफी के लिए दे रखा है। इसके बाद अगर हम जाके बात करेंगे भाई कि यहाँ पर आपको thirteen plus two plus two mega pixel के कैमरास दे रखे होते हैं, तो यहाँ पर आप चलते हैं एक बार इसके सेल्फी कैमरा की तरफ और बात करते हैं कि भाई नॉर्मल मोड पर इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है। तो ये एक फ़ोटो को क्लिक कर लिया है और यहाँ पर अगर हम देखेंगे शार्पनेस को तो अगेन बहुत ज़बरदस्त है। मतलब 8 मेगापिक्सल का कैमरा आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है और शार्पनेस अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी बेहतर फील होगा इस फ़ोन के साथ। तो ये चीज़ बहुत प्यारी बना देती है इसकी इमेज को, जिसकी मैं यहाँ पर तारीफ़ करना चाहूँगा। दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी मिस हो गई थी, वो इसका बैक था और मैंने आपको बताया कि thirteen plus two plus two mega pixel के कैमराज हैं यहाँ पर, तो थर्टीन मेगा पिक्सल के आपके प्राइमरी सेंसर हैं और अभी आपने पिक्चर सैंपल देख ही लिए होंगे इसके। तो यहाँ पर अगर हम इसके बैक की बात करते हैं तो मेरे को काफ़ी डिसेंट सा लगा है। ब्लैक कलर में अगर हम बात करते हैं तो बहुत ही डिसेंट सा लुक आ रहा है। हालांकि ग्लॉसी फिनिश दे रखा है यहाँ पर, आपको हल्के फुल्के फिंगरप्रिंट स्पॉट भी देखने को मिलेंगे और ग्लास की कॉर्निंग यहाँ पर इसके बैक पर आपको दे रखी होती है। ओवरऑल ब्लैक कलर में एक काफ़ी डिसेंट सा लुक देता है, जो कि एक अच्छी बात है। कैमरास के बारे में मैंने आपको बताया thirteen plus two plus two mega pixel के रहते हैं और टेन एटी पिक्सल की वीडियोस आप जो है थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो अभी हम लोग इसके कुछ पिक्चर सैम्पल्स आप देख रहे होंगे यहाँ पर और फाइनली देखकर बताइए कि भाई आपको इसका कैमरा कैसा लगा है। बाकी अगर मेरे व्यूज़ देखे जाएँ इसके कैमरा के बारे में तो मुझे तो काफ़ी हद तक इसका कैमरा बहुत अच्छा लगा है। तो अभी हम लोग आगे जाकर इसके वीडियो सैंपल्स भी देखेंगे, लेकिन फिलहाल बात करनी होगी एक बार इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस लॉक के बारे में। तो दोस्तों जैसे ही टच कराते हैं बहुत फास्ट है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आप हल्का सा भी टच कराते हैं मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत तेज़ी से ओपन हो रहा है। साथ ही अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसकी तो फेस लॉक भी फास्ट है, हालांकि एक हल्का सा डिले फील होता है, लेकिन खैर कोई मेरे को बहुत बड़ी दिक्कत समझ में नहीं आई है। तो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि फेस लॉक, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों ही बहुत फास्ट हैं और ओवरऑल फ़ोन का लुक तो ज़बरदस्त रहता ही है। तो अभी हम लोग जाते हैं इसके कुछ वीडियो सैम्पल्स देखते हैं, उसके बाद डिटेल से बात करते हैं कि ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों अभी रिकॉर्डिंग हो रही है यहाँ पर इसके बैक कैमरा से और देख सकते हैं कि आपको इसकी क्वालिटी कैसी नज़र आ रही है। वीडियो में काफ़ी हद तक आपको शेक नज़र आएगा, लेकिन कलर्स बड़े प्यारे नज़र आ रहे हैं, इस बात की मैं यहाँ पर तारीफ़ करूँगा। साथ ही अगर हम बात इसके फोकस की करते हैं तो इसे फोकस कराते हैं इस फ्लावर पर और देखिएगा कितनी तेज़ी के साथ ये फोकस कर लेता है। एक बार फिर से इस चीज़ को करके देखते हैं इस फ्लावर के साथ, तो आप देख सकते हैं कि बहुत तेज़ी के साथ फोकस कर रहा है, जो कि मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है। तो ओवरऑल यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस मेरे को काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। हालांकि बस एक छोटा सा कमी यही रह जाती है कि शेक आपको वीडियो में नज़र आएगा। तो फिलहाल अभी चलते हैं, इसे स्विच करते हैं सेल्फी पर और बात करते हैं कि सेल्फी की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी। तो दोस्तों आउटडोर में बात अगर सेल्फी कैमरा की हो रही हो तो मुझे ऐसा लगता है कि Vivo अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करता है। यहाँ पर कलर्स का मैनेजमेंट बहुत सही तरीके से होता है, इस बात की मैं यहाँ पर तारीफ़ करूँगा। और मैं इसकी डिस्प्ले पर जैसा देख पा रहा हूँ उस हिसाब से मुझे लगता है कि वीडियो फुटेज के अंदर ओरिजिनलिटी बरकरार रखने का काम इसका कैमरा बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है। आप भी मेरे को बताइएगा कि आपको इसकी सेल्फी कैमरा की क्वालिटी कैसी लगी है। फिलहाल अभी जाते हैं फाइनल रिव्यू की तरफ बढ़ते हैं और बात करेंगे कि ये फ़ोन आखिर आपके लिए क्यों खास हो जाता है।
तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने देखे होंगे इसके कुछ वीडियो सैंपल्स और फाइनली बात करते हैं कि ये फ़ोन आपके लिए क्यों खास होने वाला है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पर इसकी डिस्प्ले के बारे में। दोस्तों डिस्प्ले का साइज़ टू गुड है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जो यहाँ पर प्रॉब्लम का विषय बन जाता है वो यहाँ पर इसका रेजोल्यूशन आ जाता है कि यहाँ पर आपको फुल एच डी प्लस के बजाय एच डी प्लस का रेजोल्यूशन दे रखा है, जो कि अपने आप में एक क्वेश्चन मार्क वाली बात होती है। अगर हम बात करते हैं आज की तारीख में जो चौदह पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज आती है, जनरली वहाँ पर आपको फुल एच डी प्लस मिलने लगता है, लेकिन यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिला, ये अपने आप में एक थोड़ा सा पॉइंट वाली बात हो जाती है। इसके बाद अगर हम डिस्कस करते हैं जाकर कहीं ना कहीं यहाँ पर इसके कैमरा के बारे में, तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि 13 मेगापिक्सल बस नाम का ही 13 मेगापिक्सल है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इसकी क्वालिटी ओवरऑल बहुत अच्छी रहती है, कोई डाउट वाली बात नहीं है कि, और बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देता हुआ इसका कैमरा दिखाई देगा। यानी कि कैमरा क्वालिटी के मामले में कोई भी दिक्कत वाली बात मुझे तो कम से कम समझ में नहीं आई है। बाकी आपने भी पिक्चर सैंपल वगैरह देखे होंगे तो बताइएगा कि आपको इसकी क्वालिटी कैसी लगी है। साथ ही अगर हम बात करते हैं रैम एक्सटेंड के ऑप्शन यहाँ पर आपको दे रखे होते हैं, जो कि एक आज की तारीख में बड़ा पॉइंट रहता है। जनरली अगर आप और भी ब्रांड्स को देखेंगे जहां पर आपको रैम को एक्सपेंड करने के ऑप्शन दे रखे हैं, जिससे कि आप रैम को अपनी बढ़ा सकते हैं, यानी कि इंटरनल स्टोरेज का यूज़ एक रैम की तरह कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी वो चीज़ देखने को मिल गई है। हालांकि आप सिर्फ एक जीबी की ही रैम एक्सपेंड कर पाएंगे, लेकिन ये चीज़ मिली है, इस बात की मैं यहाँ पर करूंगा तारीफ, क्योंकि इस प्राइस रेंज में ये चीज़ जो आपको देखने को मिल गई है ये एक तरीके से गेम चेंजर हो सकती है। साथ ही प्रोसेसर यहाँ पर आपको एक एवरेज ग्रेड कर दे रखा है, जिससे कि आप हल्की फुल्की गेमिंग कर सकते हैं। लेकिन अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पर डिस्प्ले का एक अपना इशू है, तो आप बहुत हो सकता है स्मूथ गेमिंग ना कर पाएँ, क्योंकि यहाँ पर एच डी प्लस का रेजोल्यूशन है, जो कि कहीं ना कहीं हो सकता है आपको ग्राफिक्स वगैरह उतने अच्छे ना लगे। चूँकि यहाँ पर फुल एच डी प्लस का अगर रेजोल्यूशन होता तो खैर मज़ा आ जाती। लेकिन मुझे लगता है कि अगर आप गेमिंग के बिहाफ पर ले रहे हैं इसको कि गेमिंग वगैरह करनी है, तो मुझे लगता है कि आपको Vivo में ही कुछ बेटर ऑप्शन है, आप उनमें जा सकते हैं। अदरवाइज बहुत हल्की फुल्की गेमिंग करनी है आपको तो उसके लिए तो ओके टाइप है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको देखे होंगे, लेकिन एक पॉइंट जो कि मैंने आखिरी के लिए बचा कर रखा था वो रहता है यहाँ पर इसके माइक्रो यूएसबी के बारे में। दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि आज का जो ज़माना है वो है आपका टाइप सी का। आप देख भी रहे होंगे कि लगातार सारे पोर्ट्स आपके टाइप सी हो रहे हैं, यहाँ तक कि आपका लैपटॉप भी अगर आप कोई अच्छे खासी कंपनी का खरीद के लाते हो तो वहाँ पर भी आपको टाइप सी दे रहे हैं। तो ऐसे में मुझे अगर माइक्रो यूएसबी कहीं ऑफर करी जा रही है, वो भी फ़ोन में जहाँ पर टाइप सी मुझे लगता है कि सबसे पहले मिलती है आपको, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा दिक्कत वाली बात हो सकती है कि यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी की बजाय टाइप सी मिलती तो ये चीज़ बहुत अच्छी थी। हालांकि फास्ट चार्जिंग दे रखी है, 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, लेकिन एटलीस्ट टाइप सी मिलनी ही चाहिए थी इस फ़ोन के अंदर। तो मुझे लगता है कि इस फ़ोन में बस एक जो थोड़ा सा चीज़ मेरे को पसंद नहीं आई है वो यहाँ पर एक तो इसका रेजोल्यूशन और दूसरा टाइप सी वाली बात। बाकी कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है, चाहे वो कैमरे का हो, परफॉर्मेंस का हो, कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है जो कि इसे आप एक तरीके से मान के चले कि नेगेटिव पॉइंट है। बाकी मुझे सब कुछ अच्छा लगा है इस फ़ोन का ओवरऑल, इन दोनों चीज़ों को छोड़कर। तो कमेंट करके आप भी बताइएगा कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा है। साथ ही अगर इसका कंपैरिजन आप किसी भी फ़ोन के साथ देखना चाहते हैं, एक फ़ोन है जो इसका कॉम्पिटिटर है उसका नाम है ओप्पो का A55, तो उसके साथ मैं इसका कंपैरिजन प्लान कर रहा हूँ, तो वो भी आपको एक दो दिन आगे बाद आने आगे आने वाली वीडियोस में देखने को मिल जाएगा। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, और दोस्तों हमारे Instagram और फेसबुक को भी फॉलो करेगा ताकि इसी तरीके की वीडियोस आपको वहां पर भी मिलती रहे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।